स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ब्राइट आविष्कार के अंदर। मेरा नाम राकेश कुमार है और दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही यूज़फुल tense सीखेंगे विद ए Practical Approach कि किस तरीके से हम अपनी डेली लाइफ में उसको यूज़ करते हैं। तो दोस्तों वो आज का जो हमारा टॉपिक होगा, जो हमारा tense है, वो है past Indefinite Tense। दोस्तों आज हम past Indefinite Tense को एक अच्छे तरीके से समझेंगे, एक प्रैक्टिकल वे में समझेंगे कि हम अपने डेली लाइफ के अंदर अगर स्पोकन के हिसाब से देखें तो पास्ट इंडेफिनेट को किस तरीके से हम याद करेंगे। तो दोस्तों बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों, ताकि आप एज ए प्रैक्टिकल वे में भी इसको समझ पाओ और एक एज ए ग्रामेटिकली वे में भी इनको समझ पाओ। यानी past Indefinite Tense को आप दो तरीके से समझ पाओ, एक तो हम प्रैक्टिकल वे में किस तरीके से यूज़ करते हैं और दूसरा कि अगर ग्रामर के अंदर हमें past Indefinite Tense के अभी कंसेप्ट क्लियर करना हो तो वो भी आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा दोस्तों। अगर दोस्तों सच में आपके लिए ये वीडियो बेनिफिट देगा या बेनिफिशियल साबित होगा, सो प्लीज़ दोस्तों लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वे से, इंटरेस्टिंग ट्रिक्स की वजह से आपको पूरा ग्रामर अच्छे से आ जाए। So without delay let's get started. और दोस्तों आज का जो हमारा जैसे टॉपिक था past Indefinite Tense। अब past Indefinite Tense क्या होता है दोस्तों, पास्ट का सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे कि what is past. अब दोस्तों पास्ट क्या है, पास्ट यानी जो भी समय गुजर गया, जो भी समय बीत गया, जो भी टाइम पास हो गया, वो क्या है दोस्तों पास्ट। यानी दस सेकंड पहले भी क्या था दोस्तों पास्ट, दस मिनट पहले भी क्या था पास्ट। और जब जब हम पास्ट की बात करते हैं दोस्तों तब तब हम वर्ब की सेकंड फॉर्म की बात करते हैं। और दोस्तों इन वीडियोस के अंदर हम एक बात करें कि हमने वर्ब को दूसरा नाम दिया है, वो है एक्शन। अब एक्शन क्या होता है दोस्तों, वर्ब की ही दूसरा नाम क्या है, वर्ब का एक्शन है। यानी एक्शन बोले तो वर्ब और वर्ब बोले तो एक्शन। अब दोस्तों हम पास्ट की बात कर रहे हैं और पास्ट के लिए हम एक्शन की कौन सी फॉर्म यूज करेंगे, सेकंड फॉर्म यूज करेंगे। कौन सी फॉर्म यूज करेंगे, सेकंड फॉर्म। इसका मतलब वर्ब की हम सेकंड फॉर्म ही यूज करेंगे। जब जब पास्ट की बात होगी तब तब एक्शन सेकंड फॉर्म की बात होगी, और जब जब एक्शन सेकंड फॉर्म यूज करेंगे हम तो इसका मतलब तब हम किसकी बात कर रहे होंगे, पास्ट की बात कर रहे हैं। पास्ट बोले तो एक्शन सेकंड फॉर्म और एक्शन सेकंड फॉर्म बोले तो पास्ट, यानी ये आपस में क्या करते हैं, रिलेट करते हैं। अगर कहीं भी आपको एक्शन की सेकंड फॉर्म यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म दिखती है, इसका मतलब वो बात कहाँ कब की चल रही है, पास्ट की, यानी जो काम हो गया है उसके बारे में बात चल रही है। तो I hope दोस्तों कि आपको पास्ट के समझ आ गई कि पास्ट होता क्या है। ये दस सेकंड पहले पास्ट, दस साल पहले पास्ट, दस मिनट पहले पास्ट, दस दिन पहले पास्ट, दस महीने पहले पास्ट, यानी एक सेकंड भी जो गुजरा, जैसे मैंने शुरू की थी वीडियो तब क्या था, अभी पास्ट है, आपके लिए क्या वो पास्ट है। तो दोस्तों जब भी हम पास्ट की बात करते हैं तब हम एक्शन सेकंड फॉर्म की बात करते हैं। जैसे हम देखते हैं अब फर्स्ट फॉर्म देखेंगे गो की फर्स्ट फॉर्म गो होती है और सेकंड फॉर्म इसकी क्या होगी वेंट, और थर्ड फॉर्म क्या होगी गॉन। Have की फर्स्ट फॉर्म हैव होती है और हैड होती है सेकंड फॉर्म और थर्ड भी इसकी हैड होती है। टेक लेना फर्स्ट फॉर्म ये होती है, टुक सेकंड फॉर्म होती है और टेकन जो होती है वो थर्ड फॉर्म होती है। यानी जो भी आप रेड आपको दिख रहा है ये सभी क्या है, एक्शन सेकंड फॉर्म है और इसी को हम यूज में लाते हैं। दोस्तों अब रूल देखते हैं, अगर ग्रामेटिकली वे से भी इसको समझना हो तो रूल देखते हैं कि किस तरीके से इसको हम समझे।
तो दोस्तों ग्रामर कहती है कि सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, past Indefinite Tense कहते हैं। तो अगर इसको हम प्रैक्टिकल वे से देखेंगे दोस्तों तो किस तरीके से हम इसको देखेंगे, अगर सब्जेक्ट के बाद कोई भी I, we, you, they, he, she या कोई किसी व्यक्ति का नाम लगा के हम बोल सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं ताकि हम अच्छे से समझ में आ जाए। पहले हम देखते हैं कि किस तरीके से हम एक्शन सेकंड फॉर्म को अच्छे से समझ पाएँ। नहीं, मैंने आपको कहा कि पास्ट बोले तो एक्शन सेकंड फॉर्म। अब डू की सेकंड फॉर्म क्या है, डिड, और थर्ड फॉर्म है डन। सर्व की सेकंड फॉर्म क्या है, सर्व्ड है। ड्रिंक की सेकंड फॉर्म क्या है, ड्रैंक है, और थर्ड फॉर्म ड्रंक है। लुक की सेकंड फॉर्म क्या है, लुक्ड है। वॉश की सेकंड फॉर्म क्या है, वॉश्ड है। प्रिपेयर की सेकंड फॉर्म क्या है, प्रिपेयर्ड है। दोस्तों आपको एक मैं बता दूं कि अप्रॉक्सीमेटली 90% जो होती है सेकंड फॉर्म ईडी लग के ही बनती है। अब ईडी लग के कैसे बनती है, आपके लिए मैं एक नया वीडियो बनाया भी है मैंने, और आप बहुत जल्दी उसको मैं अपलोड करूंगा ताकि आपको ये सारे जो वर्ब की है होती है, वर्ब दो टाइप्स की होती है, रेगुलर और इरेगुलर टाइप्स की होती है वर्ब, आपको वहाँ पे दिख जाएगा कि किस तरीके से हम ईडी का यूज़ करेंगे। ओके, आप कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे हमें और समझें इसको। जैसे मैं कल ऑफिस गया था तो आप क्या बोलेंगे, आई गो टू ऑफिस नहीं बोलेंगे, आज के बाद आई वेंट टू ऑफिस। क्यों? क्योंकि बात कब की चल रही है, पास्ट की बात चल रही है, और पास्ट की जब बात चल रही है तो एक्शन की कौन सी फॉर्म यूज करते हैं, सेकंड फॉर्म। यानी गो क्या है, एक एक्शन है, और एक्शन की जगह हम कौन सी यूज करें, सेकंड फॉर्म। यानी गो की सेकंड फॉर्म क्या होती है, वेंट। उसके बाद मैंने खाना खाया था, आप कहेंगे आई एट फूड, और आई ड्रैंक वाटर, मैंने पानी पिया था। आई सर्व्ड इंटरनेट, मैंने इंटरनेट चलाया था, तो आप क्या कहेंगे, आई सर्व्ड इंटरनेट। उसके बाद मैंने कपड़े धोए थे, तो आप क्या कहेंगे, आई वॉश नहीं कहेंगे, आई वॉश्ड कहेंगे। क्या कहेंगे, I washed clothes. I hope दोस्तों कि आप भी प्रैक्टिस कर रहे हैं अपनी जगह। और मैंने उसके बाद चाय बनाई, तो आप क्या कहेंगे, आई प्रिपेयर्ड टी। क्या कहेंगे, आई प्रिपेयर्ड टी। कुछ और देखते हैं अच्छे से समझने के लिए दोस्तों, अगर इस Past tense को यानी past Indefinite Tense को या पास्ट simple tense को अगर अच्छे से समझना है दोस्तों, इसको एक प्रैक्टिकल वे में इस तरीके से डाल सकते हैं कि कल आपने जो भी सुबह से शाम तक किए थे, यानी जो कल गुजर गया, बीत गया, उस कल की बात कर रहा हूँ, यानी येस्टरडे बोले तो जो कल चला गया, यानी उसके बारे में हमने जो भी सुबह से शाम तक हमने कल काम किए थे वो सारे क्या थी, हमारी एक्टिविटीज़ थी या हमारे वर्क थे या हमारी एक्शंस थी। तो उस तरीके से हम एक प्रैक्टिकल वे में इसको समझते हैं, एक पैराग्राफ राइटिंग मीन्स करेंगे तो उससे हमें अच्छे से ये समझ में आ जाएगा। अब दोस्तों किसी को सुनाना हो, आप सपोज करो कि किसी से मिलते हो, सपोज करो आप Rakesh Sir से ही मिलते हो यानी मुझसे ही मिलते हो, आप बोलोगे कि सर सुबह से शाम तक कल मैंने यही ये काम किया, तो आपको आपको English के अंदर सुनाना हो तो किस तरीके से सुनाएंगे, तो तब आप क्या करेंगे, आई के बाद एक्शन की सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे। किसकी फॉर्म का यूज करेंगे, सेकंड फॉर्म की। क्यों? क्योंकि हम बात किसकी करें, पास्ट की। आप कहेंगे हेलो सर, गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग, जिस टाइम के अंदर आप मेरे से मिल रहे हैं तो आप उस टाइम कहेंगे। फिर कहेंगे कि माय नेम इज सूरज, कहेंगे क्या कहेंगे, my name is Suraj and I am speaking about my yesterday's activities, यानी मैं कल के दिनचर्या के बारे में बता रहा हूँ कि कल मैं उठने से पहले, उठने से उठने के बाद और सॉरी उठने के बाद और उठ, शाम को सोने तक मैंने कौन से काम किए, कौन कौन से काम किए, उसके बारे में बता रहा हूँ। आप सबसे पहले कहेंगे सर मैं सबसे ज़्यादा पहले जल्दी उठा, तो आई गॉट अप यूज़ करेंगे, गेट अप यूज़ नहीं करेंगे, गेट फर्स्ट फॉर्म है और गॉट सेकंड फॉर्म है एक्शन की। I got up early in the morning, Then I brushed my teeth. अब ब्रश नहीं आएगा, ब्रश्ड आएगा क्योंकि पास्ट की बात कर रहे हैं। And I washed my face, after that I prepare tea and I took tea while reading newspaper. मैंने आई टुक मीन्स मैंने सिंपल सा इधर यहाँ पे यूज किया कि I took tea while reading newspaper. Then after I took shower. I take नहीं बोलेंगे क्योंकि टेक की सेकंड फॉर्म क्या होती है, टुक। और जब भी पास्ट की बात करते हैं हम एक्शन की कौन सी फॉर्म यूज करते हैं, सेकंड फॉर्म। आप कहेंगे I took shower and I got ready, और मैं कॉलेज चला गया तो आप क्या कहेंगे, आई वेंट टू कॉलेज। उसी तरीके से आप पूरे दिनचर्या को अपने लिखें। जैसे मैंने दिन को झपकी ली तो I take nap नहीं कहेंगे, आई टुक नैप कहेंगे। उसके बाद मैंने क्रिकेट खेला तो आप क्या कहेंगे, I played cricket. क्या कहेंगे, I played cricket. उसके बाद मैंने शाम का खाना बनाया तो I prepare dinner. मैंने शाम का खाना खाया तो आई टुक डिनर या I had dinner भी यूज़ कर सकते हैं, हैव को भी हम खाने के लिए यूज़ करते हैं। फाइनली मैं क्या किया, मैं सो गया तो आप क्या कहेंगे, I went to bed. इस तरीके से आप क्या बना सकते हैं, अपनी येस्टरडे एक्टिविटीज़ को बना बता सकते हैं और इसको एक सही पैरा में बना भी सकते हैं। और इसी तरीके से हम Practical Approach से प्रेजेंट सिंपल को, प्रेजेंट Indefinite Tense को हमेशा के लिए याद रखते हैं। अब दोस्तों आपके माइंड में क्वेश्चन है कि सर ये तो हुआ कि मैं कर रहा हूँ, आप कर रहे हो, आप आई की जगह वी यू दे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब कहेंगे अगर क्वेश्चन को करना हो, इन आई को, इन फर्स्ट पर्सन को सेकंड पर्सन से क्या क्या करना हो, क्वेश्चन करना हो कि कल आपने क्या किया, तो आप किस तरीके से करेंगे। जिस तरीके से हमने पिछले इन प्रेजेंट Indefinite Tense के अंदर देखा था कि जब भी किसी को हमें उसके हैबिट जानना हो तो उस तरीके से हम क्या किससे क्वेश्चन करते हैं, do you से। तो अब डू की क्या है, do first form है, डू की सेकंड फॉर्म है did. इन दोस्तों कंफ्यूज होने की बात नहीं है, इसमें एक मजेदार बात है कि इसमें कोई भी दूसरा रूल नहीं लगता। जैसे उसमें डू और डज लगता था, इसमें खाली did he लगती है। आप पूछेंगे नॉक द डोर का मतलब एक्शन रख के बोलेंगे नॉक द डोर होता है दरवाजे को थपथपाना या नॉक करना। आप कहेंगे सर कि did you knock the door, क्या आपने दरवाजा बजाया था या नॉक किया था। अब मैं कहूँगा yes I knock the door कहूँगा या I knocked the door. मैं कहूँगा I knocked the door. क्यों? क्योंकि पास की बात चल रही है। फिर आप फिर से क्वेश्चन रिपीट करोगे कि sir did you knock the door, मैं कहूँगा yes I knocked the door. आप फिर से क्वेश्चन रिपीट करोगे कि sir did you knock the door, मैं कहूँगा इसको तो समझ नहीं आ रही, मैं कहूँगा सिंपल वे में कहूँगा no sir I didn't knock the door. अब did not की शॉर्ट फॉर्म क्या होती है, डिडंट भी होती है। एक डिड यू टेक नैप, यानी कल आपने झपकी ली थी क्या, या आपने झपकी ली थी क्या, आप कहोगे यस मैंने झपकी ली थी, तो आई टेक नैप। ये I take nap की जगह आप क्या यूज़ करेंगे, क्योंकि पास्ट की बात चल रही है तो आप कहेंगे आई टुक नैप। आप फिर से कहेंगे कि sir did you take nap, आप मैं कहूँगा नहीं मैंने झपकी नहीं ली थी, तो अब मैं कहूँगा I didn't take nap. अब डिडंट के बाद टेक क्यों लगा, क्योंकि हमने did एक अपने आप में ही सेकंड फॉर्म है, इसीलिए हम एक सेंटेंस के अंदर हम एक ही बार सेकंड फॉर्म का यूज़ करते हैं। उसके बाद अगर ही शी के साथ भी देखें तो ही शी के भी साथ हम सेम ही यूज़ करते हैं और उसके बाद एक्शन की सेकंड फॉर्म यूज़ करते हैं। मिस द बोट होता मतलब होता है मिस द बोट होता है अवसर गंवाना। क्या उस लड़की ने अवसर गंवाया, तो आप बोलेंगे did she miss the boat, मैं कहूँगा she missed the boat. क्या कहूँगा, she missed the boat. आप फिर से क्वेश्चन रिपीट करोगे did she miss the boat, मैं कहूँगा she missed the boat. फिर आप क्वेश्चन रिपीट करोगे did she miss the boat, मैं कहूँगा no she didn't miss the boat. तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और अच्छे से इसको डेली लाइफ में हमें डालेंगे। अब पब्लिश ए बुक का मतलब होता है बुक को प्रकाशित करना। रिजेक्ट रिकमेंडेशन होता है सिफारिश को खारिज करना। रैम द कार होता है कार ठोकना, यानी एक कार से दूसरी कार को टक्कर मारना यानी ठोकना। वार्निश योर नेल्स होता है अपने जो नेल्स होते हैं नाखून उनको क्या करना, पॉलिश करना। कलेक्ट एविडेंस होता है, दस्तावेज यानी सबूत इकट्ठे करना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, हर एक वोकैब को इस स्ट्रक्चर के ऊपर डालिए, स्टिक के ऊपर डालिए, तो अच्छे से प्रैक्टिस करें और भी वर्ड्स की कलेक्शन कीजिए, वोकैब की कलेक्शन कीजिए, ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकें। और दोस्तों अगर सच में ये टॉपिक आपके लिए अच्छा हुआ है, साबित हुआ है, यानी कुछ सीखा आपने, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी आपकी तरह ही इस English को, फ्री English कोर्स को सीख पाए। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब।